आज मैं आपके लिए त्रिकौन मीती क्लास 11 का क्लास 11 ये इसमें सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि ये एंगल क्या है इसको समझने के लिए अगर हम लोग एक पॉइंट को कंसिडर करें और यहां से एक रे को निकालें ये एक रे है जिसका इनीशियल पॉइंट ओ है और इस रे पर कहीं एक पॉइंट ए है तो ये इनीशियल लाइन अगर हम इसको कंसिडर करें इनीशियल लाइन और अब ऐसा करें इस इनीशियल पॉइंट के एबाउट में अगर इस रे को रोटेट करें आइदर इन एन्टी क्लोग बाइज डियरेक्शन और इन क्लोग बाइज डियरेक्शन तो वन वाइन हम लोग देखेंगे जब अगर हम इसको एन्टी क्लोग बाइज में रोटेट करते हैं सपोज किजिए इस ओ पॉइंट के एबाउट इसको रोटेट किया और रोटेट करने के बाद यह यहां पर आया तो यह हो गया फाइनल और इसको हम बोलते हैं टर्मिनल टर्मिनल लाइन अब यह इनीसियल लाइन और टर्मिनल लाइन जब इनीसियल लाइन को ओ पॉइंट के एबाउट क्या किया हमने रोटेट किया तो अब इस दोनों इनिशियल लाइन और टर्मिनल लाइन के बीच में जो इनक्लानेशन है ये है इनक्लानेशन इस इनक्लानेशन को ही हम लोग बोलते हैं एन एंगल ठीक है इनक्लानेशन इनक्लानेशन बीच में बीच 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 और इनिशियल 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 गैंपल आशियल खिन टर्मिनल लाइन इस नौन एस एंड एंगल इसमें ये पॉइंट को जो इनीशियल पॉइंट है जिसके अब आउट में हम लाइन को इनीशियल लाइन को रोटेट किया है इस पॉइंट को बोलते हैं वर्टेक्स और ये इनीशियल लाइन कहलाता है एंगल का इनीशियल साइड भी बोलते हैं इसको इनीशियल साइड और ये टर्मिनल साइड और ये एंगल कहला है अब देखिए इसमें मेजर ओफ एंगल है अगर ये एंगल है इसका मेजरमेंट करने का कोई ने कोई तरीका होगा तो मेजरमेंट के लिए एंगिल के मेजरमेंट के लिए हम लोगों के पास दो मेजर है फर्स्ट मेजर है इसको बोलते हैं डिग्री मेजर क्या बोलते हैं डिग्री मेजर इसमें ध्यान दिजेगा अगर हम लोग एक सरकिल को क्या करें कंसीडर करें यह एक सरकिल है जिसका सेंटर जिसका सेंटर माल लेते हैं यह है अब यहां पर इस सरकिल में अगर हम लोग 360 पार्ट में सेक्टर बनाए यानि इसका एक सेक्टर दो सेक्टर यानि इस सरकिल को 360 सेक्टर में अगर इक्वल सेक्टर में डिवाइड करें तो इच सेक्टर का जो सेंटर पे एंगिल होगा उसको हम बोलेंगे वान डिग्री इसको 360 सेक्टर में इक्वल में डिवाइड कर देंगे 360 तो उतना करना पॉसेबुल नहीं है 360 आगर मान लेते हैं ये एक सेक्टर होगा 360 सेक्टर में डिवाइड किया तो ये एक सेक्टर अगर हुआ तो इस एक सेक्टर सेंटर पे जो एंगिल बना रहा है उसको ही हम बोलते हैं 1 डिगरी समझ गए तो 360 डिगरी जो होता है किसी सेर्किल के सेंटर पे एंगिल बनता है ठीक है अब जो है यहाँ पर देखिए डिगरी ये इसको डिनोट करते हैं 1 डिगरी ऐसे लिखेंगे एक सेक्टर का सेंटर पे एंगिल जो बनता है वो 1 डिगरी हुआ अगर हम 360 सेक्टर में उस सर्किल को डिवाइड करते है डिगरी ये बड़ा यूनिट है इसका छोटा यूनिट भी होता है छोटा यूनिट होता है एस्मॉलर यूनिट जो है ये होता है मिनट और उस से एस्मॉलर यूनिट जो है डिगरी का वो होता है क्या चीज़ सेक्ट मिनट को हम डिनोट करते हैं इससे और सेक्ट को डिनोट करते हैं इससे तो 1 डिगरी इस इकॉल टू होता है 60 मिनट समझ रहें मेरी बात को 1 डिगरी इस इकॉल टू 60 मिनट और 1 मिनट इस इकॉल टू 60 डिगरी 60 सेकेंड ठीक है अब इतनी बातों को अगर समझ गये तो मैं थोरा सब वाइट बोट साब कर लेता हूं अब यहां पर हम लोग देखते हैं जैसा कि पहले हमने बताया था ये इनिस्यल साइट ये टर्मिनल साइट और ये वर्टेक्स ओ अब यहां पर देखिए मैंने बोला था आप हम यहां एंटी क्लॉग बाइज भी मूब कर सकते हैं और क्लॉग बाइज भी मूब कर सकते BETH मूबमेंट दोनों साइट से होगा अगर हम लोग एंटी क्लोग बाइज मूब करें एंटी क्लोग बाइज तो एंगिल जो होगा वो एंगिल पॉजिटिव होगा आंती क्लोग वाइज में इंटी क्लोग बाइज में इन खरिएंगिल बा पज़िए तो एंगिल बिय अजुब बे पॉजिए तो अब देखिए डिफ्रेंट रोटेशन देखिए यहां पार अगर हम लोग इसको रोटेट करें यह रोटेशन यह रोटेट किया ऐसे यह हो गया 90 अब जो है अगर यह इनिशियल पॉइंट और यह इनिशियल शाइट जस्त इसके अपोजित हो जाए यानी रोटेशन अगर इस ढग से हो यह इनिशियल पॉींट और यह तो यह एंगिल यह एंगिल इस साइड में यह हुआ 180 ठीक है उसके बाद देखिए यह यह देखिए यह कितना हो गया 180 यहां तक यह और उसके बाद यह 90 यह टोटल एंगिल हो गया कितना 270 और अगला रोटेशन अगर इनीशियल साइट रोटेट करके फिर अपने पहले प्लेश में आ जाए यानि इनीशियल और टर्मिनल दोनों एक दूसरे को क्या कर ले ओभर लैप कर ले तो उस समय कम्प्लीट 360 डिगरी का एंगिल बन जाता है अगर इसको हम बोले हैं क्या चेज़ इनीशियल साइट और यही हो गया इसका टर्मिनल साइट एक ही पोजिशन में हो जाए तो यह कम्प्लीट 360 डिगरी का एंगिल हो गया यह सारे अभी एंटी क्लोग बाइज मूब कर रहा है तो सारे एंगिल का यह क्या हो गया पॉजिटिव है यह सारे अगर हम ऐसा करने एंटी क्लोग बाइज यहां से शुरू करें यह यह हुआ एंटी क्लोग बाइज सिमलर फैसन में यह सारे एंगिल जो होंगे क्लोग बाइज वो क्या होंगे निगेटिव होंगे so if if rotation if rotation is clockwise if rotation is clockwise then angle will be negative अब जो है हम एंगिल के दूसरे मेजर को यानि रेडियन मेजर को समझेंगे